ये कहानी हिना की है जिसके हाथों में गजब का हुनर था बच्पन से ही हिना को मेहधी लगाने का बड़ा शौक था बिना कहीं से सीखे वो मेहधी के बहुत ही सुन्दर डिजाइन बनाती थी लेकिन उसके घर के हालात अच्छे नहीं थे हिना, जब सिर्फ दो साल की थी, उसके अब्बा इस दुनिया से रुकसत हो गए थे तब से उसकी अम्मी सबीना ही सब कुछ संभाल रही थी हिना, मुझे काम के लिए देर हो रही है, तो तू ऐसा करना घर के जो भी काम बचे हैं, तू निप्टा लेना, ठीक है? ठीक है अम्मी, मैं सब कर लूँगी, लेकिन आप काम से लोटते हुए बिर्जु अंकल की दुकान से मेहन्दी लेती आना, याद से ले आना भूलना मत हाँ हाँ, ठीक है, चल मैं चलती हूँ, तू सारे काम कर लेना ठीक से हिना की मा सबीना लोगों के घरों में काम करके, अपनो और हिना का खर चुठा रही थी, वो हिना को स्कूल भेशना चाहती थी, लेकिन स्कूल में एडमिशन के लिए और पैसों की जरूरत थी सबीना तीन ग़रों में साफ सफाई और बरतन धोने का काम कर रही थी और फिल्हाल उसकी कमाई से सिर्फ खाने और पहनने का ही जुगाड हो पा रहा था सबीना हर रोज काम निप्टाने के बाद नया काम धोनने निकल जाती लेकिन हर रोज मायूसी ही हाथ लग रही थी अमी आज बड़ी देर हो गई आपको फिर से काम ढूणने दूर निकल गई थी क्या हाँ कई जगा पूछा लेकिन कहीं बात नहीं बनी अमी और कितना काम करोगी तीन घर तो पहले से ही है इससे ज़ादा करोगी तो बिमार पर जाओगी मेरी बात मान लो ना आप मुझे सोनाली भावी के ब्यूटी पार्लर से काम सिखवा दो फिर देखना मैं अपना खुद का पार्लर खोलूँगी और खूब सारे पैसे कमाऊँगी फिर आपको कहीं भी काम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी वैसे अम्मी मेरी मेंधी कहाँ है खरीदी तो थी ना नहीं खरीदी और नहीं खरीदूँगी क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं है तेरे शौक पूरे करने के लिए और एक बात साफ साफ सुन ले हिना ये पार्लर वार्लर का काम नहीं सिख्वा पाऊंगी भै तुझे किसी तरह थोड़ी और कमाई बढ़ जाए तो सबसे पहले स्कूल भेजना है तुझे इतना केकर सबीना रसोई में चली जाती है हिना अपने घर के हालाद जानती थी और अच्छे से समझती भी थी अरे वाही ना ये डिजाइन तो पार्लर वाली भी नहीं लगा पाई थी और तुमने बिल्कुल जैसे का तैसा बना दिया हाँ भाबी आपने जिस दिन ये डिजाइन दिखाया था उसे दिन से इसकी तैयारी कर रही थी सच में बहुत ही सुन्दर मेंदी लगाई है अब एक काम करो ये मेरा पर्स रखा है जरा खोलो तो इसे हाँ भाबी क्या चाहिए पर्स में से वो पचास रुपे है ना उन्हें निकालो हाँ ये लीजे अब क्या करना है इन्हें तुम रख लो अरे नहीं नहीं भाबी इसकी जरूरत नहीं है मैंने कभी आपसे पैसे मागे है क्या मुझे तो मेंदी लगाने का शौक है बस इसलिए लगाती हूँ हाँ जानती हूँ और इसलिए ये पैसे दे रही हूँ ताकि तुम अपने शौक को अपनी कमाई का जरिया बनाओ तुमें पता है सोनाली भाबी के पार्लर में एक हाथ का सौ रुपे लेते हैं और मेंदी भी अच्छी नहीं लगाते तुम उन्हें कड़ी टककर दे सकती हो लेकिन सुश्मा भाबी मेरे पास कोई क्यों आएगा मेरा तो पार्लर भी नहीं है और मैंने कहीं से मेहंदी लगाना सीखा भी तो नहीं है तो क्या हुआ तुम्हारा काम सबको खीच कर लाएगा देखो शादियों का सीजन आने बाला है मैं अपनी सारी सहेलियों को तुम्हारे बारे में बताऊंगी उन्हें तुम्हारा काम अच्छा लगा तो वो औरों को बताएंगी ये तो बहुत अच्छा रहेगा भाबी मेर मेरा शौक भी पूरा होगा और मैं अम्मी की मदद भी कर पाऊंगी। हिना के पास अगले ही दिन दो औरते महंदी लगवानी के लिए आ गए। उन्हें सुश्मा ने ही हिना के पास भेजा था। हिना पूरी महनत से उन दोनों के हाथों पर बहुत ही सुन्दर महंदी लगाती है। जिसे देखकर वो दोनों बहुत ही खुश हो जाती है। इस तरह धीरे धीरे हिना के पास काफी और और लड़कियां महंदी लगवाने उसके घर आने लगी। और हिना घर बैठे बैठे कमाने लगी। अरे हिना ये राशन कौन लेकर आया। मैं लाई अम्मी महनदी लगा कर मेरे पास पैसे हो गए थे। उनी से लेकर आई हूँ। हिना की बात सुनकर सबीना की आँखों में आसु आ जाते हैं। वो हिना का सिर सहला कर अपने काम में लग जाती है। वक्त के साथ हिना का नाम होने लगा। मुहले के मशूर पारलर के बजाए अब हिना के घर पर औरतों की भीड आने लगी। आपका सब कुछ हो गया, बस मेंदी बाकी है। सोनाली को समझते देर नहीं लगी कि वो ग्राहक किस से मेंदी लगवाने वाली थी। कुछ तो करना ही पड़ेगा इसे ना का, ऐसे तो हमारे यांसे कोई मेंदी लगवाएगा ही ने। कुछ सोच सोनाली, ये अपने पारलर की इस्जत का सवाल है। सोनाली के पारलर से ही मेंदी लगवानी चाहिए था। भले ही डिजाइन अच्छा नहीं बनता लेकिन कम से कम मेरे हाथों पर ये ऐलर्जी तो नहीं होती। हिना को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्यों हुआ। वो बहुत डर गई थी। उसने फौरण अपनी सारी मेंदी पानी में बहादी और रोने लगी। हिना, परिशान मत हो बिटी, सब ठीक हो जाएगा। नहीं अम्मीं, खोदा पता नहीं किस कुनागी सजा दे रहे है। मैंने तो इतनी प्यार से मेहुदी तैयार कि थी। इससे पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ। अब मुझसे मेहुदी लगवाने कोई नहीं आएगा। या हार मान कर रोते रहना है। पहले मैं ही तुझे इस काम से दूर रहने को कहती थी, लेकिन अब मैं समझ गई हूँ कि इसी काम में तेरी खुशी है, और अब मैं तेरी साथ हूँ बेटा, शुक्रिया आम्मी, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं, मुझे तो ये भी नहीं पता कि मेरी मेंदी को आखिर हुआ क् क्या हुआ था ये तो नहीं पता, पर अब आगे क्या करना है इसके बारे में सोचना चाहिए, मैं जिनके हाँ काम करती हुँ न, वो मैडम एक आयूरवेद की डॉक्टर है, उन्हें मैंने तेरी मेंदी दिखाई थी, उन्होंने बताया कि उसमें मेंदी के अलावा कोई और चीज भी थी, जो हाथों को नुकसान दे गई, लेकिन अम्मी मैंने तो कुछ अलग से मिलाया ही नहीं, फिर ऐसा कैसे हुआ, हो सकता है ये बिर्जु की मेंदी में कुछ कर बढ़ो, तू ऐसा कर, इस बर दूसरी दुकान से मेंदी खरीद, और सबसे पहले मेरे हाथों पर हिना के हाथों पर मेंदी का रंग बहुत ही अच्छा चड़ता है, और उसके हाथों को कोई नुकसान भी नहीं पहुचा था, ये देखकर हिना का खोया आत्मविश्वास फिर लोटाया, और वो फिर से अपना मेंदी लगाने का सामान लेकर, अपने घर के बाहर बैठ गई तभी सोनाली वहां से गुजरी, उसने हिना को देखकर उससे कहा, फिर खोल ली तुने अपनी दुकान, और कितने हाथों को खराब करेगी, ना क्वालिटी का पता और ना ही डिजाइन की समझ, चली है मुझसे टकर लेने, सुन, तेरी भलाई के लिए कह रही हूँ, ये सब छोड़ और वो कर, जो तेरी मा करती है, समझी, तभी वहां पर सोनाली की पांस साल की बच्ची आ जाती है, वो लगातार अपने हाथ खुजा रही थी, मम्मी, मम्मी खुजी हो रही है, मम्मी खुजी, अरे, तुमने वो महन्दी कब लगाई और क्यों लगाई, ए लड़क तेरी हिम्मत कैसे होई मेरी बच्ची के हाथों पर अपनी जहरीली महन्दी लगाने की, भाबी, श्रद्धा ने बड़े मन से कहा था, इसलिए लगा दी थी मैंने, लेकिन आप चिंता मत करो, ये मैंने एक तेल बनाये है, ये इसके हाथों को ठंड़क देगा, और फिर सब ठीक हो जाएगा, इतना कहकर हिना सोनाली की बेटी के हाथों पर वो तेल मल देती है, जिससे उसके हाथ कुछ ही देर में बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, वाउ, मेरे हाथ दो बिल्कुल ठीक हो गए, मम्मा देखो न, दीदी ने कितनी अच्छी महन्दी लगाई है, दीदी, आज मेरे पैरों पर भी लगा दोगी, प्लीज. ये सब देखकर सोनाली हैरान थी. वो जानती थी कि उसकी बच्ची के हाथों पर एलर्जी की जिम्मेदार हिना नहीं बलकि वो खोद थी. वो ये सब करके भी हिना को मेंदी लगाने से नहीं रोक पाई, क्योंकि हिना ने एक-एक करके सभी के हाथ अपने तेल से ठीक कर दिये थे. सोनाली शर्मिंदा थी. उसने हिना के सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, हिना, मुझे माफ कर दो, तुमारी मेंदी में कैमिकल मैंने ही मिलवाय था. मुझे से गलती हो गई, बहुत बड़ी गलती हो गई. कोई बात नहीं भाबी, लेकिन इतना जरूर कहूंगी कि आपको टकर देने का मैंने कभी नहीं सोचा, बलकि मैं तो हमेशा से आप से सीखना चाहती थी. तो तुम मेरे पास आई क्यों नहीं? वो भाबी अम्मी के पास पैसे नहीं थे तो बस इसलिए. क्या हुआ अगर पैसे नहीं थे? तुम्हारे पास जो हुनर है वो पैसों से कहीं ज़्यादा कीमती है. तुम आज से ही मेरे पारलर में आना शुरू करो और मेरे ले काम करो. तुम सब को मेहदी लगाना और मैं तुम्हें उसके पैसे तो दूंगी ही, साथ ही पारलर का बाकी काम भी सिखाऊंगी. वो भी बिना पैसों के. जो सोनाली पहले हिना के लिए मुश्किल खड़ी कर रही थी, अब उसने एक ही पल में हिना की सबसे बड़ी ख्वाइश पूरी कर दी थी. सोनाली और हिना दोनों खुश थे, क्योंकि वो दोनों ही अब एक दूसरे की मदद करने जा रहे थे. गरीब चूडी वाली सनेहलता बहुत ही समझदार, सुल्ची और मेहनती लड़की थी. उसके पिता जगतीश और उसकी मा कमला को उस पर बहुत नास था. जगतीश एक मनियार था और वो चूडियां बनाने का काम करता था. और स्नेहलता अपने पिता से ये काम बहुत दिल लगा कर सीखा करती थी ये सब मुझे अच्छा लगता है पिता जी देखो न कितने रंगों को कांच में मिला कर कितना सुन्दर चूडियों का जोड़ा तैयार होता है हाँ ये बात तो तुने बिलकुल सच कही ये रंग बिरंगी चूडियां बनाने के बाद मुझे भी बहुत सुकून मिलता है पिता जी मैं भी चूडियां बना कर बेचा करूँगी बेटी ये चूडियां तो बनाना सीख ले लेकिन बेचने वाली बात मत बोल मैं तेरी शादी ऐसे घर में करूँगा जहां तुझे ये सब नहीं करना पड़े इसी तरह दिन निकलते हैं और सनेह लता की उम्र शादी के लायक हो जाती है एक दिन जगदीश के बचपन का दोस्त नत्थुलाल उसकी दुकान पर आता है वो भी पेशे से मणियार होता है आरे भाई जगदीश कैसे हो कैसा चल रहा है काम धंदा अरे नत्थुलाल कितने दिनों बाद आया है तू यहां तो सब ठीक है तू बता तेरे परिवार में तो सब ठीक ठाक है ना आहां सब बढ़िया है चूडिया लेने आया था सोचा इस बार तेरे यहां से चूडिया लेकर जाता हूँ बहुत लोगों से तारीफ सुनिये तेरी चूडियों की आहां क्यू नहीं तभी जगदीश अपनी बेटी को बोलता है कि अंकल के लिए चाय पानी लेकर आओ स्नेहलता चाय पानी लेकर आती है नमस्ते अंकल नमस्ते स्नेहलता बेटा तुम तो बहुत बड़ी हो गई हो आखरी बार जब देखा था तो छोटी सी यहीं इदर उदर घूमती रहती थी तभी स्नेहलता की मा कमला भी वहां आ जाती है अरे नत्थू भाईया आप बहुत दिनों बाद आना हुआ हाँ भावी काफी समय बाद आया हूँ आज चूडिया लेनी थी तो जगदीश के पास चूडिया लेने आया हूँ नत्थू लाल वहां से काफी सारी चूडिया लेकर चला जाता है रास्ते में उसे खयाल आता है किस नहीं लता बहुत अच्छी लड़की है क्यों न अपने बेटे रवी की शादी इससे करा दू इससे मेरा बेटा भी सुधर जाएगा नत्थू लाल का बेटा रवी वैसे तो अपने पिता जी के साथ दुकान पर काम करता था लेकिन उसका मन कभी भी काम में नहीं लगता था वो हमेशा सपने देखता था कि कहीं से बहुत बड़ा खजाना मिल जाए और वो मज़े की जिन्दगी जिये नाथुलाल कई बार उसको ये बात समझा चुका था पर उसकी समझ में कुछ नहीं आता था और स्नेल अता को देखकर नाथुलाल को लगा कि अगर इसकी शादी रवी से हो जाएगी तो रवी सुधर जाएगा यही सोच कर वो अगली बार जगदीश के पास जाता है भाई जगदीश देखो इस बार मैं तुमसे कोई चूडिया ओडिया लेने नहीं आया हूँ तो फिर क्या हुआ भाई नत्थु क्या कहना चाते हो मुझे तुमारी बेटी स्नेल अता बहुत अच्छी लगी मैं अपने बेटे रवी के लिए उसका हाथ मागने आया हूँ अरे यह तो बहुत अच्छी बात है तुमारा बेटा क्या करता है अब वो मेरे साथ दुकान पर ही बैठता है और तुझे मेरे कामधंदे का तो पता ही है अब बता क्या तु स्नेल अता का हाथ मेरे बेटे रवी के लिए देगा रुको मैं पहले कमला से पूछ लेता हूँ हाँ हाँ क्यों नहीं कमला भी ये सुनने के बाद स्नेल अता का हाथ रवी को देने के लिए तयार हो जाती है धूमधाम से रवी और सनेहलता की शादी हो जाती है पर शादी के कुछ दिन बाद ही सनेहलता को एहसास होता है कि रवी बहुत आलसी है पिताजी रोज सुबर टाइम से जाकर दुकान खोल लेते हैं आप इतनी देर तक घर पर रहते हो ये सब अच्छा नहीं लगता आप भी पिताजी के साथ टाइम से दुकान पर पहुँच जाये करो मुझे मेरा काम समझाने की जरूरत नहीं है मुझे पता है मुझे क्या करना है और मैं क्या कर रहा हूँ जब आप जानते हैं तो फिर जाकर पिताजी का हाथ क्यों नहीं बटाते तुम्हारा काम घर संभालना है तो तुम अपने काम पर ध्यान दो इसी तरह चार साल निकल जाते है सनेहलता दो बच्चों की मा बन जाती है पर रवी के स्वभाव में कोई फर्क नहीं पड़ता और एक दिन सनेहलता के ससुर नत्थुलाल को दिल का दोरा पड़ता है और वो गुजर जाते है एक तु दिन बाद रवी दुकान पर जाना शुरू करता है सनेहलता को लगता है कि अब रवी सुधर जाएगा सनेहलता मैं दुकान पर जा रहा हूँ ये लीजे खाने का टिफिन और दिल लगा कर काम कीजेगा काम तो करना ही पड़ेगा वरना तुमारा और तुमारे बच्चों का खर्चा कैसे चलेगा ये आप कैसी बाते कर रहे है बच्चे आपके भी है मैं तो ये सब चाहता ही नहीं था पिता जी को ही पड़ी थी मेरी शादी करवाने की ये सुनकर सनेहलता को बहुत बुरा लगता है सनेहलता के दोनों बच्चों की उम्रे जादा नहीं थी उसे लगा जैसे जैसे बच्चे बड़े होंगे रवी अपनी जिम्मिदारियां समझ लेगा छे महीने जैसे तैसे कटते हैं नंदू का जन्म दिन आ जाता है सुनो रवी नंदू का जन्म दिन है परसो और मैं चाहती हूँ कि ममी पापा को भी बुला लू तुम्हारा दिल जिसको चाहे उसे बुलाओ मुझे क्यों सुना रही हो क्योंकि मैं आपसे पूछ रही हूँ तुम्हें जो करना है करो सुनेहलता नंदू के जन्म दिन वाले दिन सुबह जल्दी उठती है वो देखती है कि रवी घर पर नहीं है उसे लगा कि वो बाहर गया होगा अभी थोड़ी देद में आ जाएगा दो पहर तक सुनेहलता के मम्मी पापा भी आ जाते है उन्हें देख कर सुनेहलता और बच्चे खुश होते है क्या हुआ बेटा ये रवी कहां रह गया अभी तक नहीं आया बेटे के जनम दिन पर वो घर पर नहीं है क्या दुकान पर है नहीं माँ आज वो दुकान पर भी नहीं गए मैं दो बारी सुबा से दुकान पर हुआई हूँ पता नहीं कहां चले गए ये तो बहुत ही लापरवाई की बात है काफी इंतजार करने के बाद भी रवी घर नहीं आता स्नेहलता के ममी पापा भी चले जाते है अगले दिन सुबह स्नेहलता को एक खत मिलता है मैं रवी तुम लोगों की जिम्मेदारी नहीं उठा सकता इसलिए दुकान पर रखा हुआ जितना भी पैसा था और बैंक में जो पैसा था मैं लेकर जा रहा हूँ और ये दस जार रुपए तुम्हारे लिए ये पढ़कर सनेहलता होश खो बैगती है और रोने लगती है उसके माता पिता उसे वापस घर बुलाते है पर वो जाने से इंकार कर देती है एक महिना जैसे जैसे कटता है और वो पैसे भी खत्म होने लग जाते है अब सनेहलता के सामने अपने और अपने बच्चों की परवरिश का मुद्दा खड़ा हो जाता है तब ही सनेहलता फैसला करती है कि वो इस तरह गरीबी की जिंदगी नहीं जियेगी उसके हाथों में हुनर है और वो अब चूडियां बनाने और बेचने का काम करेगी स्नेह लता चूडियां बनाना शुरू कर देती है और फेरी लगाकर बेचना शुरू कर देती है दोनों बच्चों को भी वो अपने साथ रखती है धीरे धीरे उसकी चूडियां लोगों को पसंद आने लगी एक बार वो एक महले में चूडियां बेच रही थी कि कुछ और ते उससे चूडिया लेने लगती है ये हरी चूडिया तो दिखाना बहुत प्यारी लग रही है और मुझे वो लाल नगो वाली चूडिया दिखाना ये लीजे, ये हरी वाली देखे और इसमें आपको और भी रंग मिल जाएंगे और ये लाल रंग वाली चूडिया, इसमें भी आपको कई तरह की चूडिया बिल जाएंगी बहुत सुनदर चूडिया है, कहां से लाती हो? ये सब चूडिया मैंने खुद बनाई है ये तो बहुत ही सुनदर चूडिया है ऐसा करो तो मुझे ये हरी वाली, लाल वाली और वो पीली चूडियां दो-दो दर्चन कर दो स्नेहलता कागस लेकर उसमें चूडियां पैक करने लगती है तभी एक आदमी वहां से गुजर रहा होता है वो इस नहीं लता कि चूडियां देखता है और वहीं रुख जाता है ये चूडियों की डिजाइन तो बहुत ही सुन्दर है क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम ये चूडियां कहां से लाती हो ये सब चूडियां मैंने खुद बनाई है ये सच मुझ बहुत ही सुन्दर है मैं एक मणियार हूँ और शहर में मेरी चूडियों की दुकान है मैं तुमसे ये चूडियां खरीदना चाता हूँ हाँ हाँ बाबुजी बताइए कितनी pack कर दो तुम समझी नहीं बेन जी, मैं कह रहा हूँ कि मैं ये सारी चूडियां खरीदना चाता हूँ आप ये सारी चूडियां ले लेंगे मैं ये सारी चूडियां भी लूँगा और तुमें कुछ चूडियों के ओर्डर भी देता हूँ तुम कहां रहती हो मुझे बताओ यहीं दूसरे गाओं में रहती हो अगर बुरा ना मानो तो क्या मैं पूछ सकता हूँ यह दोनों बच्चे तुम्हारे हैं और तुम इस तरह इने अपने साथ लेकर क्यों घूम रही हो यह मेरे ही बच्चे हैं उनकी देख भाल के लिए घर पर कोई नहीं है इसलिए अपने साथ लेकर चूडियां बेशने निकल जाती हो ओहो सुनकर दुख हुआ मेरी बात मानो बेन तुम यह सारी चूडियां मुझे बेश दो और मैं तुम्हें चूडियों के ओर्डर दूँगा तुम घर में बैट कर ही चूडियां बनाना और बेचना इतने छोटे बच्चों को लेकर कहां मारी मारी फिरोगी और फिर वो आदमी जिसका नाम किशनलाल होता है सारी चूडियां खरीद लेता है और अगली चूडियों का ओर्डर पे दे देता है अब स्नेहलता चूडिया बनाती और घर से ही बेशती, इस तरह वो दोनों बच्चों का ध्यान भी रखती और देखते ही देखते कई साल निकल जाते है स्नेहलता की मेहनत रंग लाती है, वो अब ठीक ठाक कमा लेती थी, जिससे वो अपनों और अपने बच्चों का गुजारा करती मामा, आज खाने में कुछ अच्छा बनाओ ना बता मेरी बिटिया खो क्या खाना है, मा आज खीर पूरी बनाओ ना मुझे भी खीर पूरी खानी है ठीक है, आज मैं अपने बच्चों के लिए खीर पूरी बनाती हूँ स्नेहलता खीर पूरी बनाने लगती है, पूरी बनाते बनाते वो सोचती है कि कितने साल निकल गए आज बच्चे बड़े हो गए हैं कुछ सालों बाद और बड़े हो जाएंगे और काम्याब बन जाएंगे बहुत महनत लगी है मुझे यहां तक आने में इस महनत को मैं जाया नहीं जाने दूँगी मैं और मेहनत करूंगी और अपने बच्चों को अच्छी लाइव दूगी स्नेह लता फिर बच्चों को खाना खिला कर सुला देती है इस तरह कई महीने और निकल जाते है एक दिन स्नेह लता सुबह घर का काम कर रही होती है तभी दर्वाजे पर दस तक होती है गोपी बेटा ज़रा दर्वाजा तो खोलना देखो कौन आया है फीक है मम्मी मम्मी कोई अंकल आये है आपको पूछ रहे है कौन आया है और दर्वाजे पर रवी को खड़ा देख कर चौंक जाती है कैसी उसने लता देखो मैं वापस लोटाया हूँ अब मैं तुम्हें और बच्चों को छोड़ कर कभी नहीं जाऊंगा रवी वही रुक चाओ जहां तुम खड़े हो अब इस घर में तुम्हारे लिए कोई जगा नहीं है खिन बच्चों के साथ रहने की बात कर रहे हो जो तुम्हें जानते तक भी नहीं है मुझे माफ कर दूस नहीं लता मैं उस टाइम समझ नहीं पाया मुझे अपनी जिम्मेदारियां बोज लगती थी रवी तुम्हें उस टाइम क्या लगता था क्या नहीं लगता था मुझे नहीं पता लेकिन आज इतने सालों बात जब मैं अपने आपको और अपने बच्चों को संभाल चुकी हो तो मुझे नहीं लगता अब हम तीनों को तुम्हारी ज़रूरत है और रही बात भरोसा करने की तुमेरी बात सुनो जो इनसान एक बार धोखा दे सकता है वो दूसरी बारी भी जरूर देगा इसलिए अब तुम यहां से चले जाओ और ये कहकर स्रहलता दर्वाजा बंद कर देती है मा कौन है ये कोई नहीं थी बेटी मुसाफिर था रास्ता भूल गया था चलो तुम भाईया के साथ खेलो मुझे चूडियां बनानी है